2 बज चुके हैं, आप देख रहे हैं India News, आपके साथ मैं हूं चित्रा त्रिपाठी। आज बीजेपी का रैली डे है। हैदराबाद में मोदी हल्ला बोलेंगे तो दिल्ली में शीला सरकार के खिलाफ बीजेपी ने बिजली रैली की। नरेंद्र मोदी हैदराबाद पहुंच चुके हैं, जहां वो 4 बजे रैली करेंगे। मोदी की इस रैली में शामिल होने के लिए बाकायदा टिकट भी लगाया गया है। वहीं दिल्ली में बिजली की बढ़ी हुई कीमतों को लेकर बीजेपी ने रैली की है, जिसमें पार्टी अध्यक्ष राजनाथ सिंह भी शामिल हुए। इस रैली में राजनाथ ने सीधे सीधे केंद्र पर हमला बोला। राजनाथ सिंह ने Pakistan की हरकत को भारत सरकार की कमजोरी भी बताया और साथ ही ये भी कहा कि Pakistan के साथ बातचीत तुरंत बंद हो और उच्चायुक्त को वापस बुलाया जाए। दिल्ली और हैदराबाद की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। राजधानी दिल्ली में जहां पर बीजेपी का हल्ला बोल लगातार जारी है, वहीं नरेंद्र मोदी जब हैदराबाद पहुंचे उस वक्त की तस्वीरें हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। हैदराबाद में शाम 4 बजे नरेंद्र मोदी रैली करने वाले हैं। हैदराबाद की इस रैली के लिए बाकायदा 5 रुपए का टिकट भी लगाया गया है। ये पहली राजनीतिक रैली होगी जिसमें शामिल होने के लिए लोगों ने टिकट। इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, सीधे उसका हम रुख करेंगे। JD(U) की ओर से बाकायदा अपने 2 मंत्रियों को नोटिस जारी किया गया है। शहीदों के अपमान वाले बयान पर यह नोटिस जारी किया गया है। दरअसल Bihar के मंत्रियों के बयान से पार्टी नाराज चल रही है। भीम सिंह और नरेंद्र सिंह को पार्टी ने नोटिस थमा दिया है। आपको बता दें कि भीम सिंह ने भी अभद्र टिप्पणी की थी और ये कहा था कि दरअसल पुलिस में और सेना में लोग जाते ही मरने के लिए हैं। और वहीं नरेंद्र सिंह ने भी आपत्तिजनक बयान देते हुए ये कहा था दरअसल Pakistan की सेना की ओर से ये कुछ नहीं कहा गया, अपने मन से जो भी बातें सामने आई वो इन मंत्रियों की ओर से बोल दिया गया और इसी वजह से लगातार किरकिरी जनता दल यूनाइटेड की हो रही थी। अब जाकर JD(U) ने अपने मंत्रियों को नोटिस थमाया है। यतेंद्र हमारे संवाददाता और ज्यादा जानकारी देंगे। यतेंद्र, लगातार किरकिरी हो रही है JD(U) की, शायद डैमेज कंट्रोल की कवायद के तहत ये नोटिस पकड़ाया गया है अपने मंत्रियों को।
देखिए, बिल्कुल काफी आलोचना दोनों मंत्रियों के बयानों की हो रही थी। पहले भीम सिंह ने दिया, फिर उसके बाद नरेंद्र सिंह का ये बयान जो कल आया, उसके बाद से JD(U) पर काफी दबाव था। उनके मंत्रियों के जो बयान आ रहे थे वो शहीदों के परिवार को अपमानित करने वाले थे और Pakistan सेना को जिस तरह से क्लीन चिट दी वो काफी दूसरी विपक्षी पार्टियों को नागवार गुजरा और पूरे देश भर में उनकी तमाम राजनीतिक पार्टियों के द्वारा आलोचना की जा रही थी। जिसके बाद आज तमाम बढ़ते हुए दबाव के बाद शरद यादव ने दोनों मंत्रियों को नोटिस दिया, 14 दिन का समय दिया है और एक कारण पूछा कि आखिर में उन्होंने ऐसा बयान क्यों दिया। अगर उनके बयान से पार्टी संतुष्ट नहीं होती तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। इस तरह का नोटिस शरद यादव ने आज अपने दोनों मंत्रियों को भेज दिया।
यतेंद्र, Bihar में लगातार विरोध प्रदर्शन भी हो रहा है इन दोनों मंत्रियों के खिलाफ और यही वजह है कि कहीं ना कहीं अब डैमेज कंट्रोल की कवायद के तहत यह काम JD(U) के नेताओं की ओर से या आला कमान की ओर से किया जा रहा है। लेकिन जब ये बातें स्पष्ट हैं कि दोनों ही मंत्रियों ने सीधे सीधे शहीदों पर निशाना साधा था, ऐसे में शहीदों के अपमान के मामले में आखिर इनकी छुट्टी क्यों नहीं कर दी जा रही है? इंतजार किस बात का किया जा रहा है?
देखिए, बिल्कुल होना तो यही चाहिए था कि जिस तरह से बयान इन लोगों ने दिया उसके बाद एक कड़ी कार्रवाई करने की जरूरत थी, क्योंकि और तमाम राजनीतिक पार्टियां, जो दूसरी राजनीतिक पार्टियां, वो इस तरह का दबाव JD(U) के ऊपर बना भी रही है। लेकिन अभी फिलहाल शरद यादव ने अपने मंत्रियों को नोटिस दिया है। हालांकि एक डैमेज कंट्रोल के तहत एक जवाब देने की प्रक्रिया के तहत समझा जा सकता है कि JD(U) ने कि हमने अपने मंत्रियों को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया, उनसे जवाब मांगा गया है। लेकिन जिस तरह का दबाव है, जिस तरह के आंदोलन प्रदर्शन पूरे Bihar में हो रहे हैं, वो JD(U) को साफ समझ में आ रहे हैं, क्योंकि ये कोई मामला किसी वोट बैंक से जुड़ा हुआ मामला नहीं है, ये शहीदों से जुड़ा हुआ मामला है। जो जिस तरह के
बिल्कुल सीधे सीधे शहीदों का अपमान किया गया था इन दोनों ही मंत्रियों की ओर से और अब जाकर नोटिस पकड़ाया जा रहा है। JD(U) की मंशा पर भी यहां शक होता है। दर्शकों को हम दिखाते हैं, भीम सिंह ने जो बयान दिया था वो तो उसका जिक्र हमने किया, बाद में उन्होंने माफी भी मांगी थी, लेकिन नरेंद्र सिंह ने क्या कुछ कहा वो सुन लेते हैं।
और Pakistan सरकार इसमें दोषी है ऐसा हम नहीं मानते हैं। यहाँ भी बहुत उग्रवादी है, वो हमसे पूछ कर करते हैं क्या कोई काम। वहाँ भी बहुत उग्रवादी है जो बिना सरकार के मर्जी के भी वो रिश्ते को बिगाड़ना चाहते हैं। कि ऐसी घटनाओं में हर जगह लेफ्टिनेंट जनरल, कर्नल भी आवे, राष्ट्रपति भी आवे, प्रधानमंत्री भी आवे, आके वहां क्या करेंगे?
हैरान करने वाला ये बयान नरेंद्र सिंह का और इसके पहले भीम सिंह ने बयान दिया था, यानी कि फहरिस्त है लंबी नेताओं की JD(U) की ओर से। और सवाल बड़ा यही उठ रहा है कि इस तरह की बदजुबानी करने वाले नेताओं के खिलाफ कड़ी कार्रवाई अब तक JD(U) की ओर से क्यों नहीं की गई। यतेंद्र हमारे संवाददाता लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। यतेंद्र, बाकायदा एग्जाम्पल भी दिया जा रहा है नरेंद्र सिंह की ओर से कि उग्रवादी तो हमारे वहां भी हैं और Pakistan सरकार को सीधे सीधे क्लीन चिट देते हुए क्या नरेंद्र सिंह ये भूल गए कि जिस Bihar से वो आते हैं उसी Bihar ने अपने 4 जवानों को खोया है? क्या उनके परिवार वालों के प्रति जरा भी सिंपैथी नहीं रखते हैं ये मंत्री?
देखिए, बिल्कुल जिस तरह से नरेंद्र सिंह ने बयान दिया है वो काफी आहत करने वाला है और शहीदों का जो परिवार है वो तो आहत हुए ही है, लेकिन पूरा देश, चाहे Bihar हो या पूरा देश हो, वो भी इस तरह के बयान से आहत है। क्योंकि कुछ दिन पहले ही सेना के वेश में उग्रवादियों के होने की बात जब रक्षा मंत्री ए.के एंटनी ने कही थी तो पूरा संसद में हंगामा मच गया था, संसद कई बार स्थगित करना पड़ा था। तब जाकर जब ए.के एंटनी को अपना बयान वापस लेना पड़ा, उसमें संशोधन करना पड़ा, तब जाकर कहीं संसद चली। और अब उसी तरह का बयान जो नरेंद्र सिंह कृषि मंत्री हैं उनकी तरफ से आया तो काफी असहज स्थिति का सामना शहीदों के परिवार को करना पड़ रहा है। एक तरह से अपमानित करने वाला बयान माना जा रहा है। पूरे Bihar में इसको लेकर आंदोलन चल रहा है, धरना प्रदर्शन चल रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी JD(U) ने केवल अभी तक जो कार्रवाई की वो एक नोटिस देने की कार्रवाई, एक दिखावे की कार्रवाई मानी जा सकती है।
जी यतेंद्र, बिल्कुल दिखावे की ये कार्रवाई है और वो भी इतने दिनों के बाद JD(U) की ओर से ये नोटिस पकड़ाया गया है, इसी वजह से सवाल उठ रहा है और पूरा देश चाहता है कि इनका इस्तीफा लिया जाए। सिर्फ नोटिस पकड़ा देने से मामला शांत होने वाला बिल्कुल नहीं है। फिलहाल।